कल सभी चैनल्स में ये खबर चल रही थी कि National Herald case में श्रीमती Sonia Gandhi जी, अध्यक्षा Congress पार्टी, और राहुल गांधी पूर्व अध्यक्ष एवं सांसद Congress पार्टी को ईडी द्वारा, Enforcement Directorate द्वारा समन भेजा गया है। इस सूचना के आने के बाद Congress पार्टी के द्वारा एक प्रेस वार्ता की गई और किस तरह से जो जालसाजी, भ्रष्टाचार, छल कपट Congress पार्टी का चरित्र बन गया है, वो उस प्रेस वार्ता में भी स्पष्ट दिखाई दिया। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हम लोग देश के समक्ष रखेंगे, क्योंकि इन तथ्यों का देश की जनता के समक्ष रखा जाना अनिवार्य है, जरूरी है। जैसा हमें पता है कि bhartiya janta party की सरकार की एक नीति है, स्पष्ट नीति है, जीरो टॉलरेंस फॉर करप्शन। और इस नीति के तहत एक बड़ा बदलाव भारत में आया है। बदलाव यह है कि जांच एजेंसियां, चाहे सीबीआई हो, ईडी हो, भ्रष्टाचारी Congress पार्टी की सरकार में हम नहीं, सर्वोच्च न्यायालय ये टिप्पणी करता है कि आपने सीबीआई को पिंजरे का तोता बना दिया। आज जांच एजेंसियां स्वतंत्र रूप से, निष्पक्ष रूप से अपने दायित्व का निर्वहन कर रही हैं। ये पिंजरे के तोते का एक बाज बन जाना और भ्रष्टाचारियों को सबक सिखाने का सफर है। कल की प्रेस वार्ता एक सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ अधिवक्ता ने करी, जो Congress के प्रवक्ता हैं, मेरे साथी भी हैं। और ये उम्मीद करना कि सही तथ्य जनता के बीच में रखे जाएंगे इस पूरे मामले को लेकर, कोई ज्यादा उम्मीद करना नहीं है। तो ये तथ्य अब मैं आपके सामने रख रहा हूं और इसके बाद कुछ प्रश्न इस मंच से हम लोग पूछेंगे। पहला सवाल जो हम पूछना चाहते हैं, क्या ये सही नहीं है कि Sonia Gandhi जी और राहुल गांधी पे एक फौजदारी का मुकदमा, क्रिमिनल केस सेक्शन 420 धोखाधड़ी और बेईमानी करने के लिए चल रहा है, जिसमें Sonia Gandhi और राहुल गांधी National Herald और एजेएल और Young Indian, जिसको अभी मैं विस्तार से समझाऊंगा, दिल्ली उच्च न्यायालय जाते हैं और ये मांग करते हैं, निवेदन करते हैं अपनी याचिका में कि इस मामले को निरस्त किया जाए, क्वॉश किया जाए। 7 फरवरी 2015 दिल्ली हाई कोर्ट का आदेश मैं लेके आया हूं, मेरे हाथ में है। वो बिल्कुल स्पष्टता से कहता है कि प्रथम दृष्टया जो आरोप लगाए गए हैं धोखाधड़ी के, बेईमानी के, ये सत्य प्रतीत होते हैं, इसलिए इनको निरस्त नहीं किया जाएगा। इसके बाद Sonia Gandhi जी और राहुल गांधी ये सर्वोच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाते हैं। 12 फरवरी 2016, और मैं शब्दशः पढ़ देता हूं जो सर्वोच्च न्यायालय ने अपने आदेश में कहा। The Supreme Court stated, and I quote, Insofar as the determination rendered by the High Court in rejecting the prayer for quashing the proceedings against the petitioner is concerned, we find no justification in interfering therewith.
प्रथम दृष्टया जांच में ऐसे साक्ष्य आए कि दिल्ली हाई कोर्ट और माननीय सर्वोच्च न्यायालय दोनों ने इस मामले को क्वॉश करने से मना कर दिया। तो Congress पार्टी की यह जिम्मेदारी क्या नहीं बनती है कि इन तथ्यों को भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जनता से बांट लेते, बताते उन्हें? यह तो हो गया सच्चाई को दबाने का कार्य। अब ये जो तथ्य मैं रखने जा रहा हूं, ये सारे के सारे न्यायालय के आदेशों से, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और एपेलेट ट्राइब्यूनल जो इनकम टैक्स का है उसके आदेश से लिए गए हैं। ये सवाल Sonia Gandhi जी और राहुल गांधी आपसे देश की जनता पूछ रही है। ये पहले तथ्य रख दूं। एसोसिएटेड जर्नल लिमिटेड नामक एक कंपनी 90 करोड़ रुपए का लोन देती है एक और कंपनी जिसका नाम है Young Indian. ये Young Indian कंपनी जो है इसको इनकॉर्पोरेट कब किया गया? तो पहला सवाल यह भी पूछेंगे हम, Sonia Gandhi जी, Congress पार्टी, राहुल गांधी, ये बताइए क्या ये सही नहीं है कि नवंबर 2010 में जब आपकी केंद्र में सरकार थी, इस कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया गया केवल इसलिए कि कपटपूर्ण तरीके से धोखाधड़ी करके जो एजेएल कंपनी है और उसके जो असेट्स हैं, जिसका मूल्यांकन न्यायालय ने अपने आदेश में करीब 2000 करोड़ का किया है, उसको ट्रांसफर कर दिया जाए Young Indian में। और Young Indian पे मालिकाना हक किसका है? मालिकाना हक है 38% जो शेयर होल्डिंग थी ये राहुल गांधी की थी और बाकी 38% जो है वो Sonia Gandhi जी की थी, 76%। और बाकी ऐसी और संस्थाएं हैं जो यही लोग कंट्रोल करते हैं, उनकी शेयर होल्डिंग थी। मतलब Young Indian केवल इसलिए बनाई गई कि एजेएल के 2000 करोड़ रुपए के जो असेट्स हैं उनको Young Indian में दे दिया जाए और Young Indian पे मालिकाना हक जो है वो किसी और का नहीं, भ्रष्टाचारी गांधी परिवार के सदस्यों का है। और विचित्र बात क्या है आप देखिए, Young Indian 2000 करोड़ की संपत्ति का मालिकाना हक पा जाता है कितने रुपए का पेमेंट करके एजेएल को? 50 लाख। 50 लाख रुपए दो, 2000 करोड़ रुपए की संपत्ति के मालिक बन जाओ। और कल प्रेस वार्ता में अभिषेक मनु सिंघवी जी ने बार-बार कहा कि 90 करोड़ रुपए Congress पार्टी का, जो कि एक पॉलिटिकल पार्टी है, ये लोन दिया एजेएल को। तो ये सवाल पूछना बनता है, सरकार Congress पार्टी की, आप सरकार चलाना अपनी प्रतिबद्धता नहीं समझते, भ्रष्टाचार का स्टॉक एक्सचेंज चलाना आपकी जिम्मेदारी और प्रतिबद्धता है, और इसीलिए Congress का यह हश्र हुआ है। जैसा कल आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा, श्री जेपी नड्डा जी ने, ये वो भ्रष्टाचारी हैं जो जब पकड़े जाते हैं तो हो हल्ला तो करते हैं, लेकिन ये सही तथ्य भी जनता के समक्ष नहीं रखते। कौन चोर बोलेगा कि मैंने चोरी की है? कौन भ्रष्टाचारी बोलेगा कि हां देश को लूटा है? और भ्रष्टाचारी हैं, कह रहे थे डरेंगे नहीं, झुकेंगे नहीं, सीना ठोक कर सामना करेंगे। तो सुन लीजिए, सारे भ्रष्टाचारी पकड़े जा रहे हैं बारी-बारी, और भ्रष्टाचारियों को डरना भी होगा, कानून के सामने झुकना भी होगा, और चोरी करके सीना चोरी मत करिए, यह बिल्कुल उचित नहीं है।
अब ये सवाल कुछ पूछ रहा हूं, उम्मीद है कि अगर हिम्मत होगी तो Sonia Gandhi जी खुद देश के सामने आएंगी। इस देश ने बहुत सम्मान दिया है आपके परिवार को, आपको, राहुल गांधी को। कल ये कहा गया कि एजेएल National Herald की बहुत बड़ी एक विरासत है, महात्मा गांधी जी का नाम लिया गया, और भी जो सम्मानित भारत के आदर्श नेता रहे उनका नाम लिया गया। अगर आप विरासत ही बचा रहे थे तो उसी विरासत को आपने Young Indian इसको बेच दिया। ये कैसा विरासत बचाना है कि विरासत को बचाते बचाते आपने उसका दाम लगा के और Young Indian नामक कंपनी जिसके आप मालिक हैं उनको बेच दिया। दूसरी बात ये बताइए, ये जो Young India कंपनी आपने इनकॉर्पोरेट करी, ये 2010 में करी, तीन महीने के अंदर अंदर from incorporation to asset transfer 2000 crore का ये पूरा हो गया। क्या ये बात सत्य नहीं है कि एक जल्दबाजी थी आपको कि ये 2000 करोड़ रुपए का मालिकाना हक आपका हो जाए? ऐसी क्या जल्दबाजी थी? और इनका जो मोटिव था, हर क्राइम के पीछे एक मोटिव होता है। मोटिव यही था कि सबसे पहले हम अपनी सत्ता का दुरुपयोग करके लाभ लें, 2000 करोड़ रुपए के जो असेट्स हैं उस पे हमारा मालिकाना हक हो जाए और कर की चोरी, टैक्स इवेजन, एक रुपया टैक्स ना देना पड़े, इस मंशा से यह किया गया। तो यह सवाल पूछा जाएगा आपसे कि क्या आपने एक रुपया भी टैक्स सरकार को उस वक्त दिया? मेरा तीसरा सवाल यह है, यह तथ्य तो आपने स्वीकारे हैं, 90 करोड़ रुपए एक पॉलिटिकल पार्टी, Congress पार्टी, जिसको भ्रष्टाचारी पार्टी भी कह सकते हैं, अपने खाते से, जो कि आम आदमी डोनेशन देता है, एक कंपनी को देती है लोन के तहत।
नब्बे करोड़ का ये लोन है, दो हज़ार करोड़ रुपए की संपत्ति उस कंपनी के पास है, तो क्या वो संपत्ति का कुछ अंश बेच के पांच प्रतिशत से भी कम आएगा, इस लोन को नहीं चुका सकता था? और अगर ये नब्बे करोड़ का लोन Congress पार्टी ने दिया तो ये जो संपत्ति और मालिकाना हक कंपनी पे है, ये तो Congress पार्टी के पास आ जाना चाहिए था। ये एक और जो भ्रष्टाचार का आपने छोटा सा बच्चा कंपनी के नाम पे Young Indian बना के और खुद सारी संपत्ति को हथिया लिया, ऐसा क्यों किया Sonia Gandhi जी, ये जरूर बताइएगा। तीसरी बड़ी बात एक और बहुत महत्वपूर्ण है, ये उच्च न्यायालय के आदेश में है। National Herald बिल्डिंग जो एजेएल द्वारा ओन की जाती है, उस इकलौती बिल्डिंग से साठ लाख रुपए महीना, साठ लाख रुपए महीना रेंटल इनकम थी। जिस कंपनी के पास एक संपत्ति से साठ लाख रुपए रेंटल इनकम आ रही है, तो क्या वो Young Indian की जगह जिसने पचास लाख रुपए दिए हैं, ये रकम नहीं दे सकती थी? आप सोचिए किस लेवल का भ्रष्टाचार ये भ्रष्टाचारी परिवार करता है। और इसके साथ ही इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आदेश पारित किया दो हज़ार सत्रह दिसंबर में, और उसमें बिल्कुल स्पष्ट लिखा है कि Sonia Gandhi और राहुल गांधी को चार सौ चौदह करोड़ रुपए का, चार सौ चौदह करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ इस घोटालेबाजी से, इस छल कपट से। और आदेश दिया गया कि ढाई सौ करोड़ रुपए टैक्स भरें। इसके खिलाफ Sonia Gandhi, राहुल गांधी, तमाम और ऑफिस बेरर्स जो उच्च पदों में Congress में रहे हैं, न्यायालय भी गए, लेकिन उनको रिलीफ नहीं मिला। ये तो वो सवाल है जो आज देश की जनता Sonia Gandhi और राहुल गांधी से पूछ रही है। एक दो बातें और कह के मैं इस प्रेस वार्ता को अंत करूंगा। हर बात पे कहते हो राजनीतिक द्वेष है, हर बात पे कहते हो कि राजनीतिक द्वेष है, देश को यह क्यों नहीं बताते कि इसी मामले में तुम बेल पर हो? Sonia Gandhi और राहुल गांधी, पहला तथ्य इस मामले में बेल पर हैं। ये कहते हैं कि सात सालों से कोई कार्रवाई नहीं हुई थी, यह भी झूठ है। क्या यह सत्य नहीं है Sonia Gandhi जी की मई 2019 में ईडी ने ही पैंसठ करोड़ रुपए की संपत्ति को जब्त किया था? आपके पास समय था, आप न्यायालय गए, क्या न्यायालय ने कहा कि यह गलत जब्त किया है? अगर प्रोसीड्स ऑफ क्राइम से कोई संपत्ति अर्जित की जाएगी तो उसको जब्त भी किया जाएगा और सुनिश्चित किया जाएगा कि उसका प्रयोग जनता के हित के लिए हो, गांधी परिवार के हित के लिए नहीं। सबसे ज्यादा भ्रष्टाचारी परिवार अगर कोई है, केवल भारत में नहीं पूरे विश्व में, तो वो गांधी परिवार है। और मैं बताता हूं क्यों। एक परिवार तीन सदस्य, Sonia Gandhi बेल पर बाहर भ्रष्टाचार का आरोप, राहुल गांधी बेल पर बाहर भ्रष्टाचार का आरोप, रॉबर्ट वाड्रा एंटिसिपेटरी बेल लेते हैं जमीन घोटाले, लंदन में संपत्ति है, भ्रष्टाचार का आरोप। ऐसा कोई परिवार होगा जिसको देश की जनता ने विश्वास की नजरों से देखा और उसने प्रयास किया उसी देश को लूटने का? तीन परिवार के सदस्य और तीनों भ्रष्टाचार के आरोपों पे लिप्त, जिनके मामले न्यायालय ने निरस्त नहीं किए हैं। ये तथ्य इसलिए बड़े महत्वपूर्ण हैं क्योंकि जो जांच एजेंसियां हैं, जो अपना कार्य कर रही हैं ईमानदारी और निष्ठा से, कल की प्रेस वार्ता में जिन शब्दों का उपयोग किया गया है वरिष्ठ नेताओं द्वारा Congress के, पालतू चहेते, एक समय जब Congress पार्टी की सरकार थी, मैं तब भी इस शब्द का प्रयोग नहीं करूंगा, लेकिन यही Sonia Gandhi, राहुल गांधी सीबीआई ईडी के डायरेक्टर को समन करते थे और रिपोर्ट बदलवा देते थे, जो कि सर्वोच्च न्यायालय ने कोलगेट मामले में कहा। और अब कानून की ताकत और जांच एजेंसियों की ताकत है कि जब वो समन भेजते हैं तो Sonia Gandhi थरथर कांपती हैं, राहुल गांधी जानते हैं उन्होंने भ्रष्टाचार किया है तो घबरा जाते हैं, और किसी को बख्शा नहीं जाएगा। यह देश आगे बढ़ रहा है, भ्रष्टाचार स्वीकार्य नहीं है, और कोई भी व्यक्ति हो, Sonia Gandhi जी हो, राहुल गांधी हो, कानून से ऊपर आप नहीं हैं। इस देश का कानून सब पर बराबर लागू होता है और यह आपका जन्मसिद्ध अधिकार नहीं है कि आप भ्रष्टाचार करेंगे और जांच एजेंसियां आपको कानून का पालन करते हुए बुला भी नहीं सकती। ये सारे तथ्य आपके समक्ष रखे हैं। हम लोग आभारी हैं कि आपने अपना समय दिया। ये राजनीतिक द्वेष से किया जा रहा है, ये कहना कितना अनुचित है, ये आपके समक्ष रख चुके हैं। और इस बात से अंत कर देता हूं, पिछले आठ साल में देश में बड़े परिवर्तन आए हैं, जांच एजेंसियां स्वतंत्र हुई हैं, निष्पक्ष रूप में कार्य कर रही हैं और निर्भीकता से कार्य कर रही हैं। और ये चुनौती दे के अपनी बात को खत्म करूंगा कि एक फैसला सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय का दिखा दे गांधी परिवार या विपक्षी पार्टियां, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय ने कहा हो कि ये जो कार्रवाई है ये राजनीतिक द्वेष के कारण क्वॉश की जाती है। एक मामला नहीं। धन्यवाद। किसी का कोई सवाल हो तो।